Hello my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे और अपनी pregnancy का पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, जो normal delivery होती है वो बहुत ही आसान होती है और नेचुरल तरीके से हो जाती है, जिससे हमारी बॉडी से कोई भी छेड़खानी नहीं की जाती। इस डिलीवरी में महिला और बेबी दोनों ही सुरक्षित रहते हैं और महिला को रिकवर होने में बहुत कम समय लगता है। वहीं पर अगर सिजेरियन डिलीवरी की बात की जाए तो महिला को रिकवर होने में भी टाइम लगता है और हमारी बॉडी में कई तरह की छेड़खानियाँ की जाती हैं। छेड़खानियों से मेरा मतलब है दोस्तों, आपको एनेस्थीसिया दिया जाता है, आपको स्टिच लग जाता है, आपको टाँके लग जाते हैं, ये सारी ही चीज़ें नेचुरल नहीं हैं। अगर आप भी चाहती हैं कि आपकी normal delivery हो, आप इस चीज़ की इच्छा रखती हैं, तो गाइज़ आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यदि आपके बेबी ने normal delivery की पोजीशन नहीं ली है, यानी कि बेबी ने हेड डाउन नहीं किया है, उसने ड्रॉप नहीं किया है, तब आपको क्या करना चाहिए। क्योंकि गाइज जब तक आपका बेबी हेड डाउन पोजीशन में नहीं आएगा, वो अपनी normal delivery की पोजीशन नहीं लेगा, तब तक आपकी normal delivery संभव नहीं है। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको थोड़ा भी यूज़फुल लगेगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को हिट करिएगा, जिससे हमारी आने वाली फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए गाइज अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, आपकी pregnancy के थर्ड ट्राइमेस्टर में आठवें से नौवें महीने में कभी भी आपका बेबी हेड डाउन कर सकता है। बेबी जब हेड डाउन करता है तो आपकी बॉडी में कुछ ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं जो मैंने अपने चैनल में कई वीडियोस में बताए हैं। हमारे चैनल को आप विजिट कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि बेबी के हेड डाउन के क्या लक्षण होते हैं। लेकिन गाइस कभी-कभार ऐसा भी होता है कि बेबी हेड डाउन नहीं करता है, जिससे आपको वो लक्षण नहीं दिखाई देते। तो अगर आपकी pregnancy में बेबी ने हेड डाउन नहीं किया है तो आप कुछ ऐसे काम कर सकते हैं अपनी pregnancy में जिससे बेबी आसानी से हेड डाउन कर लेगा। गाइस इसके लिए आपको करना क्या है कि अगर आपकी डिलीवरी की डेट ठंड में ही है, अगर ठंडी के समय में ही आपकी डिलीवरी होने वाली है, तो आपको अपने 9 मंथ के शुरुआती समय से ही गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है। अगर आप पूरे दिन में गुनगुना पानी 2-4 बार भी पी लेते हैं तो ये आपकी मसल्स को लचीला करता है, आपकी मसल्स फ्लेक्सिबल होती हैं, जिसके कारण बेबी को आसानी से नीचे आने में सहायता मिलती है। तो गर्म पानी या गुनगुना पानी आपके बेबी को नीचे आने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको pregnancy के 9 मंथ से ही इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल करना है। देखिए गाइज, अगर आप pregnancy के 9 मंथ में इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल करती हैं तो इससे बेबी पर प्रेशर पड़ता है और वो नीचे आता है। तो इंडियन टॉयलेट जो होता है बेबी को नीचे आने में बहुत ज़्यादा सहायता करता है। बट गाइज यहाँ पर ध्यान आपको ये रखना है कि अपने सूसू या पोटी में आपको प्रेशर बिल्कुल भी नहीं डालना है। जब भी आपको सूसू पोटी आई तभी आपको जाना है। इसके अलावा आप एक रूम में झाड़ू या पोछा भी लगा सकते हैं, उकरू बैठकर आप ये सारे काम कर सकते हैं। बेबी इससे नीचे आता है और अपनी पोजीशन लेता है।
दिन में तीन से चार बार आप उकरू बैठने की कोशिश कर सकते हैं, किसी चेयर के माध्यम से या दीवार के माध्यम से आप उकरू बैठने की कोशिश कर सकते हैं। इससे भी बेबी नीचे की ओर आएगा, अपनी पोजीशन लेगा और आपकी normal delivery आसान हो पाएगी। इन सारी चीज़ों के अलावा दोस्तों आप कुछ और काम कर सकते हैं, जैसे कि गुनगुने दूध में आप एक चम्मच घी का सेवन भी pregnancy के नाइन मंथ में कर सकते हैं। ये भी आपकी normal delivery में बहुत हद तक सहायता करता है। घी को आप चाहें तो दूध के साथ भी ले सकते हैं या फिर पानी के साथ भी ले सकते हैं। अगर आप घी को पानी के साथ लेते हैं तो ये आपकी आंतों को साफ करता है, जिससे बेबी मूवमेंट अच्छे से कर पाता है और अपने आप को हेड डाउन पोजीशन में ला पाता है। तो गाइस, pregnancy के नाइन मंथ में अगर ये दो काम भी आप कर लेते हैं तो आपका बेबी आसानी से हेड डाउन पोजीशन में आएगा और आपकी normal delivery आसानी से हो पाएगी। normal delivery की पोजीशन अगर बेबी ले लेता है तो 90% चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपकी normal delivery ही होगी।